तो नमस्कार दोस्तों, Raja Babu Naisarai यूट्यूब चैनल की audio cassette की दुनिया में आप सभी दर्शकों का बहुत बहुत स्वागत है। आज से हम नई सीरीज का शुभारंभ कर रहे हैं। उस सीरीज का नाम है Music Hits of 1999। मतलब सन 1999 में जितनी भी audio cassette उस ज़माने में आई थी म्यूजिक सेंटर पर, उनमें से आपको 90% audio cassette इस सीरीज में देखने को मिलेंगी। यदि आपकी भी कोई पसंद की ऐसी audio cassette है जिससे आपकी यादें जुड़ी हुई हैं तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना, आगे हम उसका भी रिव्यू करेंगे। तो आज ये हमारी सीरीज का पहला एपिसोड है, मतलब पहला पार्ट्स है। तो आज के वीडियो में हम वो कैसेट दिखाएंगे जो 1999 में सबसे ज़्यादा बिकी थी, और वो कैसेट मेरे हाथ में देख सकते हैं। फिल्म का नाम है kaho naa pyaar hai। इसमें आप जानते हैं कि hrithik roshan एवं Ameesha Patel हमको मुख्य भूमिकाओं में नजर आई थी। म्यूजिक दिया था Rajesh Roshan ने, और 1999 की जो सबसे ज़्यादा बिकने वाली audio cassette थी उनमें ये पहले पायदान पर रही थी, जिसकी 90 लाख audio cassette बिक गई थी। तो उन्हीं 90 लाख audio cassette में से दो तीन कैसेट हमारे पास भी हैं, तो आज की वीडियो में दिखाएंगे, तो वीडियो एंड तक देखते रहना। और इस सीरीज को भी दोस्तों आप सभी दर्शकों की सपोर्ट की बहुत ज़रूरत है, तो अपने दोस्तों को शेयर कर दो, दबा के लाइक कर दो, और जिन भी दर्शकों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल पे दबा लो, जिससे आगे भी आपको नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। तो चलिए फिर शुभारंभ करते हैं Music Hits of 1999 की पहले वीडियो का, और करते हैं कहो ना प्यार फिल्म की audio cassette का रिव्यू। तो फाइनली दोस्तों आप देख सकते हैं कि 1999 की Blockbuster movie Kaho Naa Pyaar Hai, और हमारे पास फाइनली छः audio cassette हैं, जैसा कि आप सामने देख सकते हैं। इनमें कुछ मास्टर भी हो सकती हैं, कुछ रेगुलर भी हो सकती हैं, और कुछ एक दो दोस्तों डुप्लीकेट कैसेट भी हो सकती हैं। तो वीडियो कंटिन्यू करते रहना, सभी कैसेट दिखाऊंगा और इसके गानों की झलकियां सुनाऊंगा। तो चलिए कैसेट दिखाने से पहले हम थोड़ी सी जानकारी आपको kaho naa pyaar hai फिल्म के बारे में दे देते हैं। Kaho naa pyaar hai सन 2000 में आई म्यूजिक, रोमांटिक एवं ड्रामा से भरपूर एक बहुत ही प्यारी हिंदी भाषा की फिल्म थी। इस फिल्म में हमको मुख्य भूमिकाओं में hrithik roshan एवं Ameesha Patel नजर आई थी। फिल्म का डायरेक्शन किया था Rakesh Roshan ने। इसके प्रोड्यूसर भी थे Rakesh Roshan और स्टोरी भी Rakesh Roshan की थी। म्यूजिक दिया था Rajesh Roshan ने और इस फिल्म के गाने लिखे थे Ibrahim Ashk एवं सावन कुमार टाक ने। और फिल्म रिलीज हुई थी 14 जनवरी सन 2000 को, लेकिन audio cassette सन 1999 में मार्केट में आ गई थी, इसलिए Music Hits of 1999 में ये नंबर वन पर सबसे ज़्यादा बिकने वाली audio cassette है, जिसकी 90 लाख audio cassette बिक गई थी।
और फाइनली बॉक्स ऑफिस पर kaho naa pyaar hai ब्लॉकबस्टर साबित रही थी। दोस्तों, इस फिल्म ने उस ज़माने में बानवे अवार्ड जीते थे, इसलिए इसका नाम गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड में शामिल है। तो चलिए सबसे पहले हम ये वाली कैसेट आपको दिखा देते हैं। कैसेट कंपनी का नाम है एच एम बी कैसेट। ये पोस्टर देख सकते हैं, यहाँ पर एच एम बी का लोगो है, hrithik roshan, Ameesha Patel का फोटो और hrithik roshan के यहाँ पर ऑटोग्राफ भी देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर लिखा है Rakesh Roshan, Kaho Naa Pyaar Hai, म्यूजिक बाय Rajesh Roshan. इस प्रकार का पोस्टर है। यहाँ पर एच एम बी का लोगो, kaho naa pyaar hai लिखा हुआ है। इसकी पैकिंग है चार दो हज़ार एक की, मतलब ये रेगुलर कैसेट है, इसको हम मास्टर नहीं कहेंगे। इसकी कीमत उस ज़माने में थी पचास रुपये। बैक साइड में देखें तो इसके गाने लिखे हुए हैं, जैसा कि आप देख सकते हैं। जितने भी गाने हैं, अभी आपको थोड़े-थोड़े गानों की झलकियां सुनाऊंगा, तो वीडियो कंटिन्यू करते रहना। hrithik roshan का फोटो, बाकी जानकारी यहाँ पर लिखी हुई है। चलिए कैसेट देख लेते हैं। तो ये रही कहो ना प्यार की ओरिजिनल कैसेट। इसको हम मास्टर भी कह सकते हैं और रेगुलर भी कह सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर लिखा है kaho naa pyaar hai। ये साइड ए है और ये साइड बी है। कंडीशन की बात करूँ तो बहुत अच्छी कंडीशन है। चलिए अब आपको दिखाते हैं इसका पोस्टर। तो इसका पोस्टर जो मास्टर कैसेट थी उसका पोस्टर बहुत बड़ा था, लेकिन फाइनली वो इस कलेक्शन में नहीं है। देख सकते हैं ये इसका फ्रंट साइड है और ये रहा इसका बैक साइड। बैक साइड बहुत ही शानदार है, ज़बरदस्त है, चाहें तो आप पॉज कर कर देख भी सकते हैं। यहाँ पर इसके गाने लिखे हुए हैं, तो हम इसके गाने अगली कैसेट से सुनाएंगे, इस कैसेट से नहीं सुनाएंगे गाने। जब हम उस कैसेट पर पहुँचेंगे तब गाने सुनाएंगे। चलिए दूसरी कैसेट देख लेते हैं। तो ये रही कहो ना प्यार की दूसरी कैसेट, चेक कर सकते हैं। इसका पोस्टर अलग है, उसका अलग था। यहाँ पर Rakesh Roshan, Kaho Naa Pyaar Hai, म्यूजिक Rajesh Roshan और hrithik roshan, Ameesha Patel का फोटो, साथ में hrithik roshan का ऑटोग्राफ। और यहाँ पर लिखा है kaho naa pyaar hai, एच एम बी का लोगो। इसकी आप देख सकते हैं पैकिंग है 2000 की, जी हाँ तीन दो हज़ार की पैकिंग है। तो इसको भी हम रेगुलर ही कैसेट कहेंगे। वैसे तो फिल्म 2000 में ही आई थी, लेकिन कैसेट 1999 में आ गई थी। तो 1999 की यदि पैकिंग की होती तो हम उसको मास्टर कहते। गाने लिखे हुए हैं बैक साइड में, यहाँ पर सारी जानकारी, hrithik roshan का फोटो और ये रही कैसेट, देख सकते हैं। इससे ही मैं उस ज़माने में रिकॉर्डिंग किया करता था। कंडीशन थोड़ी सी पुरानी है। ये साइड ए है, ये साइड बी है, यहाँ पर भी कहो ना प्यार लिखा हुआ है। रील की कंडीशन ज़्यादा अच्छी नहीं है, पर ठीक ठाक है। चलिए पोस्टर देख लेते हैं। ये रहा इसका फ्रंट साइड ये रहा इसका बैक साइड। बैक साइड इसका थोड़ा सा अलग है, उससे अलग है, फ्रंट साइड भी अलग है। तो दो कैसेट मैंने आपको दिखा दी। चलिए अब तीसरी कैसेट और देख लेते हैं। वैसे हमारे पास छः कैसेट हैं, तो वीडियो कंटिन्यू करते रहना। सबके पोस्टर अलग अलग हैं। ये तीसरे नंबर की कैसेट है, चेक कर सकते हैं। सारे गामा का लोगो, यहाँ पर लिखा है kaho naa pyaar hai, hrithik roshan, Ameesha Patel का फोटो। सारी जानकारी आप चाहें तो पढ़ सकते हैं। यहाँ पर लिखा है kaho naa pyaar hai. उस ज़माने में इसकी कीमत थी चालीस रुपये और सन 2003 की इसकी पैकिंग है, तो ये भी रेगुलर कैसेट है। यहाँ पर इसके गाने लिखे हुए हैं, तो यहीं से हम इसके गाने सुनाएंगे। टोटल नौ गाने हैं, देख सकते हैं, कैसेट देख लेते हैं। तो ये रही कहो ना प्यार की रेगुलर कैसेट। ये साइड बी है और ये साइड ए है, ठीक है। इसमें अलग प्रकार का kaho naa pyaar hai लिखा हुआ है। इसकी कंडीशन भी अच्छी है। और बाकी पोस्टर की बात करें तो ये फ्रंट साइड है, बैक साइड में कुछ भी नहीं है। चलिए इसमें गाने थोड़े से अच्छे और साफ-साफ दिख रहे हैं, तो इसी से हम गानों की झलकियाँ सुना देते हैं। तो साइड ए का जो पहला गाना है, ये गाना सुपर डुपर हिट गाना है। वैसे तो इसके पूरे ही गाने सुपर हिट हैं। तो साइड ए का पहला गाना इस फिल्म का टाइटल सॉन्ग है। गाने के बोल हैं kaho naa pyaar hai. इस गाने में आवाज़ें दी हैं उदित नारायण, अलका याग्निक ने और इस गाने को लिखा है Ibrahim Ashk ने।
Kaho Naa Pyaar Hai, Kaho Naa Pyaar Hai.
साइड ए का दूसरा गाना, ये गाना पर्सनली मुझे बहुत पसंद है। आपको पसंद हो तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। क्यों चलती है पवन, क्यों मचलता है मन, न तुम जानो न हम। इस गाने में आवाज़ें दी हैं लक्की अली एवं रम्या ने और इस गाने को भी लिखा है Ibrahim Ashk ने।
क्यों मचलता है मन, ना तुम जानो ना हम।
साइड ए का तीसरा गाना प्यार की कश्ती में, इस गाने में आवाज़ें दी हैं उदित नारायण, अलका याग्निक ने और इस गाने को लिखा है सावन कुमार टाक ने।
प्यार की कश्ती में है, लहरों की मस्ती में है, पवन के शोर शोर में।
साइड ए का चौथा गाना बहुत ही ज़बरदस्त गाना, गाने के बोल हैं जाने मन जाने मन, आवाज़ दी है आशा भोसले ने और इस गाने को भी लिखा है सावन कुमार टाक ने।
जान मन जान मन पलट तेरी नजर, यहाँ है दिल तेरा देख।
चलिए साइड बी के गाने और सुन लेते हैं। साइड बी का जो पहला गाना, ये गाना भी शानदार गाना है। गाने के बोल हैं चांद सितारे, इसमें आवाज़ दी है कुमार सानू ने और इस गाने को लिखा है सावन कुमार टाक ने।
चांद सितारे फूल और खुशबू ये तो सारे पुराने हैं, ताजा ताजा कली खिली
साइड बी का दूसरा गाना दोस्तों बहुत ही शानदार गाना है। गाने के बोल हैं दिल ने दिल को पुकारा, आवाज़ दी है बाबुल सुप्रियो ने और इस गाने को लिखा है Ibrahim Ashk ने।
सितारों की महफिल में गूंजेगा तराना, ये होठों पे आया है दिल का फसाना। अरे दिल
साइड बी का तीसरा गाना जो कि इस फिल्म का टाइटल सॉन्ग है, सैड वर्जन में है, kaho naa pyaar hai. आवाज़ दी है उदित नारायण ने और गाने को लिखा है Ibrahim Ashk ने।
kaho naa pyaar hai, kaho naa pyaar hai.
साइड बी में चौथा एक म्यूजिक है जिसका नाम है believe in love. Side B का पांचवा लास्ट गाना, उस ज़माने में इस गाने पर बहुत ज़्यादा डांस किया जाता था। गाने के बोल हैं ek pal ka jeena, आवाज़ दी है लक्की अली ने और इस गाने को लिखा है विजय अकेला ने।
एक पल का जीना फिर तो है जाना, तोहफा क्या लेके जाइए दिल ये
तो दोस्तों अभी मैंने आपको कहो ना प्यार के नौ गाने पढ़कर सुनाए। अब बारी आपकी है कमेंट सेक्शन में कमेंट करने की, कौन सा गाना सबसे ज़्यादा पसंद आया। वैसे तो इसके सभी गाने अच्छे हैं, फिर भी कोई याद है इस audio cassette से या इस मूवी से जुड़ी हुई है तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। मुझे आपके कमेंट का इंतज़ार रहेगा, पर कमेंट करना और वीडियो को लाइक करना जिन्होंने नहीं किया है। चलिए चौथे नंबर की कैसेट देख लेते हैं। तो ये रही चौथे नंबर की कैसेट। इसका पोस्टर इन तीन कैसेटों से अलग है, जैसा कि आप देख सकते हैं। यहाँ पर लिखा है kaho naa pyaar hai, एच एम बी का लोगो यहाँ पर भी लिखा है kaho naa pyaar hai. यहाँ पर इसकी पैकिंग लिखी हुई है लेकिन फाइनली दिख नहीं रही। 2001 की पैकिंग है इसकी। तो ये भी रेगुलर कैसेट है, वही के वही आप गाने पढ़ सकते हैं। इसका पोस्टर थोड़ा सा अलग है, कैसेट भी इसकी अलग है। ये वाइट कलर वाली है, kaho naa pyaar hai. उस ज़माने में इसकी कीमत थोड़ी सी एच एम बी कंपनी ने कम कर दी थी, वो कि यहाँ पर लिखी हुई होगी, लगभग बीस पच्चीस रुपये कर दी थी। तो वो वाली ये कैसेट है। चलिए अब पाँचवें नंबर की कैसेट देख लेते हैं। तो ये रही पाँचवें नंबर की, बहुत ही प्यारा कॉम्बिनेशन है मेला के साथ में kaho naa pyaar hai. अब आप कहोगे कि मेला audio cassette तो वीनस पर आई थी, ये एच एम बी में कहाँ से मिल गई? तो इन तो इन कंपनियों ने एक दूसरे से टाई अप किया था, जैसा कि आपको पता होगा। तो ये मेला वीनस की है और kaho naa pyaar hai एच एम बी की है। एच एम बी का लोगो है, यहाँ पर दोनों फिल्मों के नाम लिखे हुए हैं। उस ज़माने में इसकी कीमत थी पचास रुपये और एक दो हज़ार की पैकिंग है। तो ये भी मास्टर कैसेट हम कह सकते हैं। दोनों फिल्मों के यहाँ पर गाने लिखे हुए हैं। मेला जैसा कि मैंने बताया था वीनस पे आई थी, तो यहाँ पर वीनस का लोगो भी आप देख सकते हैं। तो ये रही कैसेट रेगुलर, kaho naa pyaar hai साइड ए में है, साइड बी में मेला है, तो उसका भी आप देख सकते हैं। तो ये पांच कैसेट मैंने आपको दिखा दी जो कि मेरे कलेक्शन में ओरिजिनल थी। अब हमारे कलेक्शन में एक डुप्लीकेट कैसेट भी है, चलिए देख लेते हैं। ये है कहो ना प्यार की डुप्लीकेट कैसेट। उस ज़माने में डुप्लीकेट कैसेट भी बहुत चला करती थी, कम रेट में आती थी। एच एम बी का लोगो, पोस्टर बिल्कुल सेम है, यहाँ पर भी देख सकते हैं और यहाँ पर भी आप चाहें तो गाने पढ़ सकते हैं। यहाँ तक तो ठीक है, पर जो कैसेट देखेंगे ना इसकी कंडीशन थोड़ी सी अलग है, इसको हम डुप्लीकेट कैसेट कहा करते थे। इसकी आवाज़ थोड़ी ज़्यादा अच्छी नहीं हुआ करती थी, लेकिन उस ज़माने में जिसके पास कम पैसे होते थे उनके लिए ये कैसेट होती थी और वो अक्सर ख़रीद लिया करते थे। लगभग पंद्रह बीस पच्चीस रुपये में आती थी। देख सकते हैं ये साइड ए है और ये साइड बी है, ये डुप्लीकेट कैसेट है और फाइनली पोस्टर में अंदर कुछ भी नहीं है। तो दोस्तों आज के वीडियो में हमने सन 1999 में आई टॉप टेन में नंबर वन पर सबसे ज़्यादा बिकने वाली audio cassette kaho naa pyaar की छः कैसेट दिखाई। अब मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना कौन सी कैसेट आपको सबसे अच्छी लगी। चलिए आज का वीडियो यहीं ख़त्म करते हैं। अब हम आपको कल शाम के सात बजे मिलेंगे सन 1999 में आई दूसरे पायदान पर सबसे ज़्यादा बिकने वाली audio cassette के रिव्यू में। यदि आपने गैस कर लिया है वो कौन सी कैसेट है तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। नहीं कर पाए तो कल के वीडियो का इंतज़ार कर लेना, क्योंकि उस कैसेट में भी बहुत ही प्यारे गाने हैं। चलिए फिर कल मिलते हैं, जब तक के लिए आप खुश रहिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए। बहुत बहुत धन्यवाद।